Hello friends, level trader YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम देखेंगे कुछ ऐसे स्टॉक जो पोजिशनली या फिर इंट्राडे में जो बहुत ही अच्छे पोजीशन पे आज के डेट में मिल रहे हैं, उन सारे स्टॉक का हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे। आगे चलने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज आप अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिए। साइड में बेल का आइकॉन होगा, उसको भी क्लिक कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां जाके ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, पहले तो देख लेते हैं कुछ स्टॉक जो कल के दिन मैंने आपको बोले हुए थे कल के वीडियोज में। तो देखिए, इसमें से अगर आप देखेंगे तो आज जो मार्केट मोमेंटम रहा है, मार्केट का अगर आप मोमेंटम देखें तो मार्केट पूरा लगभग 2% से भी ज्यादा ये अपमूव दिया है। तो गिरते हुए मार्केट में आप अपमूव का एक्सपेक्टेशन अगर आप करते हैं तो फिर जो है आपको जो चांस है, जो आपके स्टॉक सिलेक्शन आप पिछले डे पे आप करके रखते हो तो वो कहीं ना कहीं उसमें डिफेक्ट आती है। जो स्टॉक आप ब्रेकडाउन के लिए आप प्रिपेयर करके रखते हो, मार्केट अगर अपमूव दे रहा है आपके डायरेक्शन में, आपके जो प्रेडिक्शन मोमेंटम है उसके अकॉर्डिंगली नहीं जा रहा है, तो फिर जो है स्टॉक जाहिर सी बात है सारे स्टॉक उस डायरेक्शन में मोमेंटम नहीं करेंगे। तो इसके चलते जो है आज का जो ट्रेडिंग सेशन जो मैं देख रहा था तो उसमें मेरे कहीं पे भी मुझे वही अपॉर्चुनिटी जो है इसमें नहीं मिली। हालांकि एशियन पेंट में अगर आप देखें तो एशियन पेंट में एक अपमूव जरूर आया है, जो कि जैसे कि मैंने बोला हुआ था, लेकिन वो जो मोमेंटम आया है वो by the end of the day आया है, जो कि शुरू के जो इनिशियली 15 मिनट में आने वाला था, जो मोमेंटम होने वाला था, वैसा मोमेंटम एशियन पेंट में हुआ नहीं। लेकिन ऑफकोर्स इसको आप नेक्स्ट डे ट्रेडिंग के लिए, मतलब कल के दिन के लिए 5 February 2020 के लिए इसको आप रख सकते हैं। मैं थोड़ी देर के बाद इसको प्रॉपर एक्सप्लेन करूंगा। तो आज के अगर आप देखें तो देखिए इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस मैंने बोला था, देखिए इसमें एक डाउनफॉल देखने को मिलेगा, प्रोवाइडेड मैंने बोला था कि अगर इस लो को ब्रेक करे, कल का जो लो था, लेकिन आज जो है लो को ब्रेक ही नहीं किया, तो ऐसा होता है कि जो मोमेंटम हम जिस लेवल हम डिसाइड करते हैं उस लेवल अगर अचीव नहीं होता है तो फिर इस पर हम मोमेंटम जो है हम नहीं होता, हमारा जो ट्रेडिंग जो अपॉर्चुनिटी है वो हमारे पास नहीं होता है। ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन इसमें देखिए अभी भी इसमें डाउनफॉल जरूर देखने को मिलेगा। ये हालांकि ये अपमूव जरूर मिला है इसमें, लेकिन ये अपमूव ऊपर अगर चलेंगे तो ऊपर चलते उसको यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर का हॉरिजॉन्टल लाइन आपको दिख रही है, इस पे यहाँ पे उसको जरूर एक रेजिस्टेंस मिलेगा। हो सकता है आज का दिन का जो हाई है, हो सकता है कल के दिन वहां से भी एक रिजेक्शन होने लगे, लेकिन हमारा जो लेवल है हम सेल करेंगे, इसका जो लो है 250.20, मतलब कल के दिन का जो लो था उस वो लेवल पे मैं बोल रहा हूँ, उस लेवल के नीचे अगर नहीं निकले फिर हम इसमें सेलिंग साइड पे अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। और ऊपर चलते हुए मुझे कहीं पे भी इसमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी फिलहाल अभी के लिए नहीं मिल रहे हैं, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन को देखिए, ट्रेंड लाइन को मैंने कल भी बोला हुआ था कि ये ट्रेंड लाइन को बहुत बार बार रेस्पेक्ट कर रहा है। तो आज के दिन हो सकता है क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट था उसके, क्योंकि यहाँ पे ऊपर आने के बाद यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया था, तो यहाँ पे दोबारा जब आया ऑफकोर्स इसमें एक रिट्रेसमेंट जरूर देखने को मिला है, बट ये रिट्रेसमेंट उसको ऊपर तक लेके जाएगा ऐसा मुझे नहीं लगता है। तो फिलहाल अभी इसमें सेलिंग साइड पे जो हमारा जो है व्यू रहेगा ऑफकोर्स, तो कहीं पे भी अगर ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट पे आपको सेलिंग साइड पर प्राइस एक्शन मिलता है, आप ट्रेड इसमें ले सकते हैं। कानरा बैंक में देखिए, कानरा बैंक में मैंने बोला था इसमें डाउनफॉल और भी आपको देखने को मिलेंगे, जो कि इसके चलते आज अगर आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके इसमें ट्रेड करते तो ऑफकोर्स आज इसमें सेलिंग साइड पे जो है ट्रेड ले सकते थे, ठीक है ना। ये ट्रेंड लाइन आपका है, ये ट्रेंड लाइन को अगर आप ड्रॉ करते हैं प्राइस एक्शन तो आपको यहीं पे ही बोल दिया था कि आप बिफोर ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट तो price action of course leading indicator होता है, इंडिकेटर तो नहीं कहूंगा, ये प्राइस को सजेस्ट करता है। तो ऑफकोर्स आप यहाँ पे जरूर इस पे सेल ऑर्डर लगा सकते थे। तो सेल ऑर्डर लगाने के बाद देखिए कितने अच्छे तरीके से ट्रेंड लाइन को जैसे ही इसने ब्रेक किया, कितने अच्छे तरीके से इसने मोमेंटम डाउन साइड की ओर हुआ है। तो बिल्कुल आप ध्यान बना के रखिएगा। ये सारे स्टॉक आप देख लीजिएगा, बाकी सारे स्टॉक में हमारे अचीव ही नहीं हुए, जैसे जुबिलेंट फूड में अगर बोलता हूँ तो जुबिलेंट फूड हमारा जो प्रेडिक्शन था वो बाई साइड पे था, लेकिन इसमें ऊपर की ओर गया नहीं है। तो ये सारे स्टॉक आप खुद देख लीजिएगा, किसमें डीमार्ट भी आप देख लीजिए। तो डीमार्ट में हमारा जो व्यू था बाई साइड पे था, लेकिन बाई साइड पे देखिए ये जो मोमेंटम हुआ है इसके ऊपर गया ही नहीं है। मतलब जो हाई जो मैंने बोला था, जो हाई था उसका 2175 के ऊपर इसने गया ही नहीं है, 2175 के ऊपर ये नहीं गया है। तो हमारा जो लेवल था वो नहीं हुआ है, लेकिन इसको आप जरूर कल के दिन के लिए बना के रखिए, है ना। आज के दिन अगर ये मोमेंटम नहीं होता है तो ऑफकोर्स कल के दिन ये मोमेंटम होगा, क्योंकि इसके क्लोजिंग बिल्कुल उसके आसपास हुआ है। तो 2000 रुपए का स्टॉक है, अगर इसके ऊपर निकलता है 2175 के ऊपर तो इसमें एक अच्छा खासा अपमूव देखने को मिलेगा। तो बिल्कुल इसको ध्यान बना के रखिएगा। तो कल के दिन के लिए कुछ स्टॉक हम जरूर देख लेते हैं। पहला जो स्टॉक है वो है एशियन पेंट का। जैसे कि मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया हूँ, एशियन पेंट में देखिए बार बार यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा था कि बिल्कुल आपके सामने है, मैं कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, जो आपके चार्ट सजेस्ट कर रहे हैं वही चीज आपको आपके सामने रख रहा हूं, है ना। मैं कोई दूसरा एनालिसिस नहीं कर रहा हूं, सिर्फ आपको जो है एक मॉडिफाई चार्ट आपको दिखा रहा हूं कि इसमें चार्ट में एक्चुअली हुआ क्या है। बाकी आप कैसे ट्रेड करें वो आपकी कोई भी स्ट्रेटेजी आप फॉलो कर रहे हैं आप ट्रेड कर सकते हैं। तो इसमें देखिए यहाँ पे 1 2 3 4 5, ये 4 5 स्ट्रेटेजी जो पॉइंट है आप देख सकते हैं, वो पॉइंट से उसने बार बार रिजेक्शन लिया है। अभी जो है कल के दिन का क्लोजिंग इसके ऊपर था तो इसलिए मैंने आज सजेस्ट किया हुआ था, लेकिन आज का जो 15 मिनट का जो रेंज था उसमें ऐसा कुछ मोमेंटम इसमें देखा ही नहीं।
अब मैं जाके दिखाता हूँ आज को 5 मिनट का आज में कैसे इसने ट्रेड किया। तो इसमें देखिए इसने ओपन होते ही ये नीचे गिरना लेगा और नीचे गिरने का 15 मिनट का लो को भी इसने ब्रेक कर दिया। फिर पूरा दिन अगर आप देखेंगे और मैं हाई और लो अगर मैं मार्क करूं तो 15 मिनट का हाई को देखिए इसने यहाँ पे जाके ब्रेक करने के बाद फिर नीचे आ गया, फिर वो 15 मिनट के रेंज में ट्रेड करने लगा और जाके लास्ट के 1 आवर में, जो कि जब मैं ट्रेड नहीं करता हूं तो ऑफकोर्स वहां पे जाके क्लोजिंग उसकी बहुत ही अच्छी है। तो इसको आप कल के दिन के लिए जरूर बना के रखिए। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस का। तो ये भी मैंने ऑलरेडी आपको बोल चुका हूं, क्योंकि ऊपर की ओर अगर आप देखेंगे तो ऊपर की ओर ये ट्रेंड लाइन है जो जहां से उसको रेजिस्टेंस उसको ऑफकोर्स मिलेगा 200 डेज मूविंग एवरेज के नीचे अभी स्टॉक का प्राइस है। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे एक छोटा सा यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जरूर उसको मिलेगा जो कि लेवल निकल के आ रहा है 291.9 का। तो इस लेवल से उसको एक रेजिस्टेंस मिलेगा जरूर, लेकिन हो सकता है कि वहीं से जहां से उसका आज का डेट का हाई है 283, ठीक है, 283 से भी अगर ये नीचे गिरने लगे हो सकता है वहां से भी नीचे गिरे, लेकिन नीचे गिरने के बाद हमारा जो सेलिंग रहेगा वो 250 के नीचे रहेगा। अगर ये 250 के नीचे निकलता है तो इसमें एक बड़ा डाउनफॉल जरूर इसमें देखने को मिलेगा। तो ऊपर की ओर ज्यादा व्यू लगता नहीं है जब तक ये ट्रेंड लाइन को ये क्रॉस करके ऊपर की ओर क्लोजिंग ना दे दे, तो तब तक इसमें जो व्यू रहेगा हमारा सेलिंग साइड पे रहेगा, मतलब सेल ऑन राइज का इसमें प्राइस एक्शन रहेगा। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है गोदरेज कंज्यूमर प्रॉपर्टी का। देखिए ये जो स्टॉक है मैं 3-4 दिन पहले ही आपको सजेस्ट कर रहा हूं, क्योंकि देखिए इसमें अभी एक प्रॉपर लेवल पे आ चुका है। ये जो स्टॉक है 2018 से अगर आप देखेंगे इसी लेवल पे ही ट्रेड कर रहा है, मतलब जब ये स्टॉक इस लेवल पे आता है वहां से बाउंस बैक लेके ऊपर की ओर जाता है, यहाँ से बाउंस बैक लेके फिर से ऊपर गया, यहाँ से फिर सस्टेन करने के बाद यहाँ से फिर नीचे गया, फिर जाके यहाँ पे सपोर्ट किया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से रिजेक्ट करके ऊपर गया, नीचे जाने के बाद वहां से रिजेक्ट होकर फिर नीचे गया, नीचे गया। तो ये जो स्टॉक है हमेशा उस लेवल पे कुछ ना कुछ जो है सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेते रहता है, डिपेंडिंग अपॉन वो ऊपर या नीचे ट्रेड कर रहा है। तो आज के दिन में अगर आप देखें इसका क्लोजिंग बिल्कुल सपोर्ट के आसपास हो चुका है, तो इसको मैं अभी तो नहीं बोलूंगा कि आप ट्रेड करें इसमें 2-4 दिन का व्यू हम इसको जरूर बना के रखेंगे और हर दिन हम देखेंगे स्टॉक में एक्चुअली क्या मोमेंटम हो रहा है। अभी फिलहाल जो है सेलिंग साइड का अपॉर्चुनिटी मत देखिए, इसमें बहुत सारे लोग इसमें सेलिंग की आपको देंगे कॉल की इसमें सेल कर दीजिए, इसमें ब्रेकडाउन हुआ है, लेकिन अभी के लिए अगर आप देखेंगे तो अभी आप सेलिंग मत करिएगा, इसका प्रॉपर लेवल और प्राइस एक्शन के क्रिएशन होने दीजिए, फिर जाके इसमें सेलिंग की अपॉर्चुनिटी देखिए। लेकिन ये स्टॉक बहुत ही अच्छे टेक्निकल बेसिस पे बहुत ही अच्छे पोजीशन पे अभी मिल रहा है।
नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है जस्ट डायल का। देखिए ये एक हाई बीटा स्टॉक है और इसमें हालांकि डाउनफॉल जरूर देखने को मिला है, लेकिन डाउनफॉल के बाद इसका लो ब्रेक नहीं हुआ है। ये जो स्टॉक है डाउनफॉल के बाद इसका लो ब्रेक नहीं हुआ है, तो इसको हम वॉच लिस्ट में जरूर बना के रखेंगे। उसका लो ब्रेक हुआ तो फिर इसमें डाउनफॉल जरूर देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं ये जो ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया है यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 टाइम इस ट्रेंड लाइन से उसने सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया है। मतलब लगभग 2017 से 18 एंड 19, 2 साल जब भी ये स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के पास आता है वहां से एक बाउंस बैक लेता है। तो आज क्या हुआ है कि आज, सॉरी आज नहीं परसों, तो कल के दिन अगर आप देखेंगे मतलब 3 फरवरी को, तो इसने ब्रेकडाउन देके नीचे जाके क्लोजिंग दिया था। तो आज के दिन तो इसने इसका लो के नीचे ब्रेक नहीं किया, लो विद इन that candle ये कैंडल बना है। तो उसके बाद कैसे परफॉर्म करता है, अगर इस लो के नीचे निकलता है मतलब 500 के नीचे निकलता है तो इसमें एक डाउनफॉल जरूर देखने को मिलेगा, नहीं तो फिर 2-4 दिन यहाँ पे रिट्रेसमेंट करेगा, फिर इसमें यहाँ से रिजेक्शन लेके इस ट्रेंड लाइन से फिर ये गिरना शुरू करेगा। तो बिल्कुल इसमें आप व्यू बना के रखिए, जो है सेलिंग साइड पे सेल ऑन राइज का इसमें जो है प्राइस एक्शन रहेगा। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है टाइटन का। देखिए टाइटन में आपको पहले भी सजेस्ट किया होता कि ऐसा कि नहीं कि मैं आज सजेस्ट कर रहा हूँ। ये ट्रेंड लाइन को देखिए, ये ट्रेंड लाइन जब भी ये प्राइस एक्शन यहाँ पे आता है वो यहाँ से एक सपोर्ट जरूर लेता है। ऐसा अभी नहीं हुआ है, ये 2018 में भी हुआ है। यहाँ पे देखिए जब भी आया यहाँ से कितने अच्छे तरीके से ये मोमेंटम किया है। तो यहाँ पे जब प्राइस था मैंने आपको बोल दिया था कि यहाँ पे मोमेंटम जरूर होगा, प्रोवाइडेड 200 मूविंग एवरेज के अंदर ये और ट्रेंड लाइन के अंदर अभी ट्रेड कर रहा है। इसको किसी भी साइड पे बाहर निकलने दीजिए, फिर जाके इसमें आप ट्रेड करेंगे। यहाँ पे जैसे ही इसने बाहर गया था ऊपर सस्टेन किया था, मैंने बोला था कि इसमें एक अप मूव जरूर देखने को मिलेगा। और देखिए यहाँ पे यहाँ से लेके यहाँ तक आपका स्टॉप लॉस होता, ठीक है। स्टॉप लॉस होने के बाद देखिए यहाँ पे 2-4 दिन में ही आपको टारगेट दे दिया था, फर्स्ट टारगेट और सेकंड टारगेट। देखिए आज कितना अच्छे तरीके से इसने मोमेंटम देके गया है, है ना। तो इस चीज को आप बिल्कुल ध्यान में रखें। ये अभी के लिए स्टॉक को आप अवॉइड करें ट्रेडिंग के लिए, क्योंकि इसमें मोमेंटम बहुत ज्यादा हो चुका है। बहुत सारे लोग इसमें जो है आपको बाइंग की कॉल देते, लेकिन देखिए इसमें मोमेंटम ऑलरेडी हो चुका है। कब आपको पकड़ना था, जब ये ट्रेंड लाइन के आसपास ये घूम रहा था, है ना, तब अगर आपको इसको वॉच लिस्ट में बना के रखते तो हो सकता था आज आपको प्रॉफिट मिलता है ना। वंस मोमेंटम हो जाए फिर आप स्टॉक में आप क्या एक्सपेक्ट करेंगे। तो बर्जर पेंट को देखिए बहुत ही अच्छे पोजीशन पे मिल रहा है। बर्जर पेंट मुझे बाइंग साइड पे व्यू रहेगा मेरा। इसका 15 मिनट का जो स्ट्रेटेजी है उस स्ट्रेटेजी का जो वीडियो है मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पे, वो जाके देख लीजिए। 15 मिनट का रेंज अगर प्रीवियस डे हाई के ऊपर बनता है फिर 15 मिनट का ब्रेकआउट होता है तो 15 मिनट ब्रेकआउट पे इसको आप जरूर ट्रेड करेंगे। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है बाटा इंडिया का। देखिए बाटा इंडिया का जो स्टॉक है यहाँ पे देखिए बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा था। अभी रेजिस्टेंस लेने के बाद यहाँ पे जैसे ही क्लोजिंग दिया है ऊपर, फिर वहां से उसने सपोर्ट लेके हाई के आसपास जाके इसने क्लोजिंग दी है। तो इसको आप जरूर बना के रखिएगा। आज का जो हाई बनाया है 182.50 का, इसके ऊपर निकलता है 15 मिनट में और 15 मिनट ब्रेकआउट होता है तो इसमें जरूर आप ट्रेड कर सकते हैं। बाय साइड में इसमें व्यू रहेगा। तो ये सारे स्टॉक जो बहुत ही अच्छे पोजीशन पे आपको मिल रहे हैं based on technical analysis, based on आज के एंड ऑफ डे के जो प्रोसेस है उसके बेसिस पे टेक्निकल एनालिसिस मैं आपको करके देगा। मुझे जो स्टॉक बहुत ही अच्छे पोजीशन पे मिल रहा है, मेरा व्यू किसमें क्या है, मैंने आपको वो चीज़ बताया। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें and thank you for watching this video. Thank you so much, thank you.